हाउ फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? I hope you can fine. आज की वीडियो में बात करेंगे कैसे आप अपने ओरिजिनल Document Court से वापस ले सकते हो जो आपने Court में केस के समय दिए थे। ये सारा प्रोसेस मैं आपको आज की वीडियो में अच्छे से समझाने वाला हूँ, आपको क्या करना है स्टेप बाय स्टेप। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं करा, प्लीज़ कर दें, बेल आइकन दबा दें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आपके पास नोटिफिकेशन आए, उसको देखो। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो बिना किसी देरी से। हाँ, हालांकि आप मुझे मेरे से डायरेक्ट बात करना चाहते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है, वहाँ पे जाकर अपॉइंटमेंट बुक करके मेरे से डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं आपको बता देना चाहता हूँ, कई बार ऐसे सर्कमस्टांसिस आ जाते हैं जब आपको Court में अपने ओरिजिनल Document सबमिट करने पड़ते हैं, क्योंकि जो Court है वो प्राइमरी एविडेंस लेती है, यानी कि ओरिजिनल Document ही जो है वो लेती है। सो, इस केस में कई बार आपको अपनी प्रॉपर्टी की पोजेशन, अपनी प्रॉपर्टी की ओनरशिप जो है साबित करने के लिए या फिर किसी अदर रीज़न के लिए आपको अपने ओरिजिनल Document Court में सबमिट करने पड़ते हैं। बाद में आपके मन में ये ख्याल आता है कि आप उससे वापस कैसे लोगे। Court जो है वो केस जितनी देर चलता है उतनी देर वो अपने कब्जे में ही रखती है, अपने पास ही रखती है। अब उसको वापस कैसे लें, अगर हमें ज़रूरत पड़ जाए तो हम उसे वापस कैसे ले सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आप जो है वो Document जो है वापस ले सकते हैं, Court के डिसीज़न के बाद ले सकते हैं, या फिर अगर आपको ज़रूरत पड़े तो Court, Court के पास जब तक आपका केस चल रहा है आप तब भी जो है ड्यूरिंग द सूट भी आप Court से जो है Document वापस ले सकते हैं। आप जो है तब जो है Court से अपने Document वापस ले सकते हैं जब Court ने उनको जब्त नहीं करा, जब Court ने सिर्फ एज ए एविडेंस लिए हैं तब आप उसको अपने पास ले सकते हैं। इसमें दो कंडीशन हो सकती हैं। एक तो है कि उस केस का डिसीज़न आ गया है और उसका जो अपील का टाइम है वो ख़त्म हो गया है, तब आप Court में एप्लीकेशन डालकर जो है अपना Document वापस ले सकते हैं। और दूसरा है जो उस व्यक्ति ने अपील करी है उस अपील का समय भी निकल चुका है, उस अपील का डिसीज़न भी आ चुका है, तब आप Court में जाकर एप्लीकेशन डालकर जो है अपना Document जो है वापस ले सकते हैं। ये थी बात जब आपका Court का डिसीज़न आ गया है उसके बाद आप कैसे लोगे। दो मैंने आपको रास्ते बताई, जब आपका Court का डिसीज़न आ गया है तब एक अपील का टाइम होता है कि इतने दिन के अंदर अंदर उस व्यक्ति, वो व्यक्ति के पास ये राइट होता है कि वो अपील कर सकता है। अपील का टाइम भी ख़त्म होने के बाद लिमिटेशन पीरियड होता है कि इतनी देर के अंदर अंदर अगर आपका Court का डिसीज़न आ गया है तो आपने अपील करनी है। अगर उस अपील का टाइम भी ख़त्म हो गया है फिर जो है आप एप्लीकेशन डालकर जो है Court से वापस ले सकते हो। दूसरी बात, उसने अपील कर दी थी, और अपील का डिसीजन भी आ गया है, उसके बाद जो है आप कोर्ट में एप्लीकेशन डालकर जो है अपना Document वापस ले सकते हो। अब बात करते हैं आप कैसे जो है ड्यूरिंग द सूट, यानी कि केस अभी चल रहा है, आप उस केस के अंदर आपको ज़रूरत पड़ गई है उस Document की, वो आप कैसे वापस लोगे। अगर आपने उस ड्यूरिंग द सूट को उसको वापस लेना है, अपने Document को वापस लेना है, आपको एक अंडरटेकिंग देनी पड़ेगी लिखती रूप में, ये देना पड़ेगा कि हाँ जब भी कोर्ट जो है, जब भी कोर्ट को ज़रूरत पड़ेगी ओरिजिनल Document की तो वो मैं लेकर आ जाऊंगा, आपने कोर्ट को ये लिख, लिख कर देना पड़ेगा। और साथ में दोस्तों, साथ में दोस्तों एक कॉपी आपको अपनी एप्लीकेशन के साथ लगानी पड़ेगी उस Document की जो Document आपने ओरिजिनल Document आपको चाहिए कोर्ट से, उसकी सर्टिफाइड कॉपी भी आपको अपने एप्लीकेशन के साथ लगानी पड़ेगी। साथ में एक और बात ध्यान रखने वाली है, अगर कोर्ट ने कोई प्रॉपर्टी को जब्त कर लिया है तो वो आपको प्रॉपर्टी नहीं मिलेगी। और दूसरी बात यह है कि जब कोई प्रॉपर्टी आप, आपकी जो प्रॉपर्टी है वो कोर्ट में है, जज के पास है, तो वो प्रॉपर्टी जो है वो वाइड डिक्लेयर कर दी गई है, या फिर उस Document को वाइड डिक्लेयर कर दिया गया है, या फिर यूजलेस डिक्लेयर कर दिया है। इस केस में भी जो है आपको वो जो प्रॉपर्टी है, वो जो कागज़ है, वो ओरिजिनल Document है वापस नहीं मिलेगा। मान लीजिए कोई भी सर्टिफिकेट है आपके मैरिज का, तो मैरिज का सर्टिफिकेट आप कोर्ट में एज ए एविडेंस पेश करते हो कि हमारी जो मैरिज है वो वैलिड मैरिज है, लेकिन कोर्ट बाद में डिसाइड करती है आपकी जो मैरिज हुई है वो एक सही मैरिज नहीं है, वाइड है। इसके लिए जब कोर्ट ने ये डिसीजन दिया तब आपको वो जो सर्टिफिकेट आपने कोर्ट में सबमिट करा होगा वो वापस नहीं मिलेगा, क्योंकि वो वाइड डिक्लेयर कर दिया गया है कोर्ट के द्वारा। साथ में दोस्तों जब आप उस Document को वापस, ओरिजिनल Document को वापस करोगे, ओके, आपको सबमिट भी तो करना पड़ेगा, उसको वापस कोर्ट में देना पड़ेगा। जब आप दोगे तो वो आपको जो है एक रिसिप्ट देंगे, ठीक है। सो ये थे कुछ, अ, आसान सा प्रोसेस कि कैसे आप जो है एप्लीकेशन लगाकर कोर्ट से वो Document, अपना जो भी ओरिजिनल Document है वापस ले सकते हो। बस कब नहीं मिलेगा आपको, जब जो है कोर्ट ने उस Document को जब्त कर लिया होगा तब आपको वो Document नहीं मिलेगा। बाकी केसेस में आप एप्लीकेशन लगाइए, अंडरटेकिंग दीजिए, तो आपको वो Document आपका मिल जाएगा। अगर आप कोई भी डाउट है और कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, क्वेश्चन करिए, मैं कोई क्वेश्चन का आंसर दूंगा। साथ में मेरे से डायरेक्ट बात करना चाहते हैं अपॉइंटमेंट में, लिंक है अपॉइंटमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अपॉइंटमेंट बुक करके मेरे से डायरेक्ट बात भी कर सकते हैं। Thank you.
लीगल एजुकेशन और नॉलेज लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देख सकें।